हेलो गाइस, नमस्कार, प्रणाम। मैं निर्भय सर एक बार फिर से आप लोग के साथ जुड़ गया है। तो मेरे दोस्त, आप लोग को पता ही होगा कि झारखंड में जो सीजीएल का एग्जाम होने वाली है वो चौदह अक्टूबर और पंद्रह अक्टूबर को होने वाली है। तो ऐसे में लेट करना हमारे लिए उचित नहीं होगा। तो मैं आप लोगों के लिए एक बार फिर से लेकर आ गया हूं क्या, तो साइंस का सेट नंबर इक्कीस। मैंने आपको बीस सेट करवा दिया हूं, इसका एक स्पेशल सा प्लेलिस्ट भी आपको बना दिया हूं और आज जो क्लास आपको मैं ले रहा हूं इसमें उस प्लेलिस्ट का लिंक भी डाल दिया हूं, मैथ का भी लिंक डाल दिया हूं, रीजनिंग का भी लिंक डाल दिया हूं, कंप्यूटर का भी लिंक डाल दिया हूं। तो ना लेट करना है ना वेट करना है और डेली हम लोगों को क्या करना है, मन से पढ़ना है और पूरे एग्जाम को टारगेट करके पढ़ना है, ताकि एक भी क्वेश्चन हमारे साइंस से, हमारे मैथ से, हमारे रीजनिंग से, हमारे कंप्यूटर से, हमारे हिंदी से एक भी क्वेश्चन छूटना नहीं चाहिए। ऐसी तैयारी मैं करवाऊंगा मेरे दोस्तों। नहीं बिलीव है मेरे साथ जुड़े रहो। आप पेपर देके जब आओगे ना तो फोन करोगे मुझे कि सर आपने पढ़ाया था और रियलिटी में आया है, क्योंकि मैं पहले क्या करता हूं, रिसर्च करता हूं और उसके बाद आपको मैं यहां पर कंटेंट को प्रोवाइड करता हूं ताकि हमारे जो मित्र हैं उनको बेहतर ढंग से हर एक चीज मिल पाए। लोग कमेंट करते हैं कि सर आपका पीडीएफ कहां से डाउनलोड करें, तो मैं दोस्त मैं आपको बताना चाहता हूं कि आज की जो क्लास करवा रहा हूं इसमें टेलीग्राम चैनल का लिंक भी डाल दिया गया है। आराम से आप लिंक पे क्लिक कीजिएगा, सीधे टेलीग्राम में पहुंच जाइएगा। कुछ समय के लिए वेट कीजिएगा, ठीक है। उसके बाद सीधे टेलीग्राम में पहुंच जाइएगा और वहां पर आप ज्वाइन कर लीजिएगा और आपको हर एक क्लास का पीडीएफ मिल जाएगा। तो चलिए अब ना लेट करते हैं ना वेट करते हैं और हम लोग सीधे अपनी क्लास को क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं। तो आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन सेट नंबर इक्कीस का क्या है। ये देखिए सेट नंबर कितना है मेरे प्यारे मित्र, इक्कीस है, इक्कीस है। जल्दी से बताइए क्वेश्चन नंबर बीस, जो सेट नंबर इक्कीस है इसका पहला क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। आपसे बोला गया है अति शीतलन, अति शीतलन मतलब होता है super cooling is cooling of liquid. किसी द्रव को द्रव को डॉट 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 शीतलन करना होता है। क्या करना होता है भाई? तो भाई गलनांक से नीचे शीतलन करना होता है, हिमांक से नीचे शीतलन करना होता है, या गलनांक पर करना होता है, या गलनांक से ऊपर करना होता है। ये बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है और अगर इस क्वेश्चन के बारे में अगर मैं चर्चा करूं मेरे दोस्त, तो ये क्वेश्चन आपका S S C C G L का पूछा हुआ क्वेश्चन है और मैं उम्मीद करता हूं कि ये सेंट्रल सीजीएल का पूछा हुआ है और इस बार वो झारखंड सीजीएल में पक्का है, इसीलिए मैं इस क्वेश्चन को लेकर आया हूं। तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में टाइप करके आप बताओ कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होना चाहिए। पहला ऑप्शन है बिलो the melting point, अगला ऑप्शन है below freezing point, at melting point या एबव मेल्टिंग पॉइंट। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है प्यारे मित्र वो है आपका बिलो फ्रीजिंग पॉइंट, यानी हिमांक से नीचे क्या करते हैं, शीतलन करना होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर बी है। अब इस क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी जानकारियां आपको देनी चाहिए मुझे, ये सारी जानकारियां मैं आपके लिए लेकर आया हूं। बोलो सर कहाँ है, तो आइए मैं आपको दिखा देता हूं, यहाँ है। देखिए ये पूरी की पूरी जानकारी है। इसे आपको क्या करना है, रात में सोते समय आप मोबाइल को तो देखते ही देखते हो, तो वहां पर मोबाइल को देखने के साथ साथ जरा सा दस मिनट के लिए इसको देख लोगे तो आप अन्य बच्चों से ज्यादा ज्ञान हासिल कर लोगे। ठीक है, तो चलिए क्वेश्चन नंबर टू को लेते हैं और बताइए क्वेश्चन नंबर टू क्या है। लिखा है कि प्रकाश के एक माध्यम से दूसरे माध्यम में गुजरने पर उसकी दिशा में होने वाले परिवर्तन की घटना डॉट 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 कहलाती है। क्या कहलाती है? पहला ऑप्शन है अपवर्तन, विवर्तन, संचरण या कोई विकल्प सही नहीं है। When light passes from one medium to another medium, this phenomenon of change in its direction is called, क्या कहलाते हैं? पहला ऑप्शन है रिफ्रैक्शन, डिफ्रैक्शन है ना, प्रोपेगेशन या none option is correct, no option is correct. तो आप लोग सभी को पता है, आपने क्लास टेंथ पढ़ा होगा और क्लास टेंथ में एक चैप्टर पढ़े होंगे जिसका नाम था लाइट। क्या पढ़े होंगे दोस्त? तो आप बोलोगे सर हमने पढ़ के आया था लाइट। तो लाइट में आप पढ़े होंगे रिफ्रैक्शन। लाइट में क्या पढ़े होंगे? तो आप बोलोगे सर हम लोग लाइट में पढ़े थे रिफ्रैक्शन, जिसे बोलते हैं अपवर्तन। तो अपवर्तन की जो घटना है मेरे दोस्त, इसमें होता क्या है कि मान लो ये कोई मीडियम है, ये हमारा रेयरर मीडियम है और ये हमारा डेंसर मीडियम है। तो अब ये हमारा नॉर्मल है, ये हमारा क्या है, नॉर्मल है। तो होता क्या है कि ये जो लाइट आ रही है, ये जो लाइट आ रही है वो जब एक मीडियम से, रेयरर से जब डेंसर में आता है तो डेंसर में आता है तो ये वेंट हो जाता है इस प्रकार से। तो इस प्रकार जो मुड़ने की जो घटना है इसे बोलते हैं रिफ्रैक्शन। क्या बोलते हैं? रिफ्रैक्शन। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा प्यारे मित्र, वो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएंगे आपका, ए हो जाएगा। तो इस प्रकार से जब आप पढ़िएगा ना तो आपको कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं होगा। एक बार जल्दी से कमेंट करके मुझे ये बताइए कि जब लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो क्या होती है, उसकी चाल बढ़ती है या घटती है, है ना। आपको ये भी बताना है कि कौन सा चीज इफेक्टेड होता है और कौन सा चीज नॉन इफेक्टेड होता है। जैसे उसकी वेवलेंथ पर क्या प्रभाव पड़ेगा, उसकी फ्रीक्वेंसी पर क्या प्रभाव पड़ेगा, उसकी इंटेंसिटी पर क्या प्रभाव होगा, उसकी वेलोसिटी पर क्या प्रभाव पड़ेगा। ये मुझे कमेंट करके आपको कमेंट बॉक्स में क्या करना है, बतानी है। और मैं सीधे लूंगा अगला क्वेश्चन, लेकिन अगले क्वेश्चन के पहले आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स देखना है। ये देखिए, ये चीजें आप लोगों के लिए है, ये चीजें जो मैं आप लोगों के लिए लिख के ले आता हूं, ये अपने नॉलेज को आपको क्या करेगा, बढ़ाने का काम करेगा। और अगर आप ये नॉलेज को बढ़ा लेते हैं तो आपकी जो कंपटीशन है वो अन्य बच्चों से क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। क्यों? क्योंकि अन्य बच्चे इसको ध्यान नहीं देगा, और अगर आप ध्यान दे दिए तो अलग नहीं दुनिया में आप पहुंच जाओगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर लेते हैं अगला क्वेश्चन नंबर तीन।
क्वेश्चन नंबर तीन क्या कह रहा है मेरे दोस्त, आइए देखते हैं। ये देखिए क्वेश्चन नंबर तीन है, बोला गया कि which of the following is also known as carbolic acid. Carbolic acid किससे जाना जाता है? निम्नलिखित में से कौन सा कार्बोलिक अम्ल के नाम से भी जाना जाता है? कार्बोलिक अम्ल के नाम से किसे जानते हैं? पहला ऑप्शन है फिनॉल, दूसरा हाइड्रोक्साइड, तीसरा गंध का अम्ल या एथेनॉल, है ना। फिनॉल, हाइड्रोक्साइड, सुपर, है ना, सल्फ्यूरिक सल्फ्यूरिक एसिड है और एथेनॉल है। क्या होंगे बताइए तो? तो कार्बोलिक एसिड के नाम से किसे जाना जाता है? ये भी क्वेश्चन आपके, ये भी क्वेश्चन अगर देखो जाए तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है और ये जो क्वेश्चन आपको दिख रहा है वो एसएससी के एग्जाम का पूछा हुआ है। बेहतरीन क्वेश्चन में से एक है, इसलिए मैं आपके लिए लेकर आया हूं। तो जल्दी से बता दो कि हम लोग कार्बोलिक एसिड किसे कहते हैं इन चार ऑप्शनों में से, क्या आपको पता है? अगर पता है तो Comment Box में टाइप करके बताइए और नहीं पता है तो मेरे आंसर को प्यार से और इज्जत के साथ सुन लीजिए। हम लोग बात कर रहे हैं कार्बोलिक एसिड को। कार्बोलिक एसिड को हम लोग किस नाम से जानते हैं? फिनॉल के नाम से भी जानते हैं। यानी यहाँ पर जो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा तीन नंबर का, वो आपका होगा ए। अब आइए इससे रिलेटेड आपको बेहतरीन बेहतरीन जानकारियां आपको हम लिख कर लेकर आए हैं। ये देखिए आपके लिए कुछ लिख कर लेकर आया हूं। यहाँ पर साफ साफ देखिए लिखा हुआ है, फिनॉल को क्या कहते हैं? कार्बोलिक एसिड के रूप में जाना जाता है। साथ ही साथ और भी बेहतरीन बेहतरीन चीजें यहाँ पर लिखी गई है जो आपको क्या करेगा, नॉलेज को बढ़ाने का काम करेगा। तो इसे आप लोग मन से एक बार देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर चार में बोल रहा है कि who discovered electron. यहां पर आपसे पूछा है इलेक्ट्रॉन के खोज किसने किया था, लेकिन Comment Box में आपको दो चीजों के बारे में बताना है। पहला बताना है कि प्रोटॉन की खोज किसने किया, अगला बताना है न्यूट्रॉन की खोज किसने किया। ये Comment Box में आपको बताना, मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि मैं आपको चेक करना चाहता हूं कि मेरे दोस्त, मेरे भाई और मेरे चाहने वाले जो प्यारे बच्चे हैं, जो झारखंड सीजीएल का तैयारी कर रहे हैं, जो एसएससी सीजीएल की तैयारी कर रहे हैं, सीएचएसएल की तैयारी कर रहे हैं, एमटीएस की तैयारी कर रहे हैं, जीडी का तैयारी कर रहे हैं, है ना, इन बच्चों के साथ क्या नॉलेज है, इन बच्चों को क्या नॉलेज है। तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन के बारे में पूछा है, तो पहला ऑप्शन है ई गोल्डस्टीन है, दूसरा जे जे थॉम्सन है, तीसरा अर्नेस्ट रदरफोर्ड है, चौथा जेम्स चैडविक है। तो मेरे भाई मैं आपको बताना चाहूँ कि अगर इलेक्ट्रॉन की खोज के बारे में अगर बात करें तो इलेक्ट्रॉन की खोज किया था जे जे थॉम्सन ने, है ना। और प्रोटॉन की खोज अगर किसने किया था ये आपको Comment Box में बताना है। ये क्या करना है, प्रोटॉन की खोज किसने किया था ये आपको बताना है, साथ ही साथ न्यूट्रॉन की खोज किसने किया था ये आपको बताना है। तो ये आपको दो बातें Comment Box में टाइप करके बताना है। हालांकि इसमें से भी एक दो का आंसर यहाँ पर दिया गया, लेकिन मैं बताऊंगा नहीं, मैं सीधे आगे बढ़ूंगा। ये किसको बताना है, आपको। चलिए, हालांकि इसमें सारा कुछ लिखा हुआ है, है ना, इसमें सारा कुछ लिखा। देखो इलेक्ट्रॉन की पहचान करने का पहचान करने और खोज की बात किसने किया था, थॉम्सन को दिया जाता है। तो याद रखिएगा थॉम्सन साहब ने किया था, है ना। ई गोल्डस्टीन, है ना, या रदरफोर्ड जो थे वो खोज किए थे किसका, प्रोटॉन की खोज किए थे। और जेम्स चैडविक किए थे किसका खोज, न्यूट्रॉन की खोज किए थे। तो ये चीजें आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर पांच, बोला गया कि who invented radar, radar की खोज किसने किया था? ये क्वेश्चन S S C C G L दो हज़ार सत्रह का पूछा हुआ है, है ना। S S C C G L दो हज़ार सत्रह का पेपर में आप देखिएगा ये क्वेश्चन पूछा हुआ है कि रडार की खोज किसने किया था, और ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में भी ऐसा क्वेश्चन आ सकता है, इसलिए मैं इसको लेकर आया हूं। तो बताइए रडार की खोज किसने किया था? पहला है फ्रेड मॉरिसन, दूसरा है A H Taylor and Leo C Young, दूसरा है वैन टाल्सल और चौथा है डब्ल्यू के रोएंटजन। तो बताइए रडार की खोज किसने किया था? क्या आपको पता है? रडार की जो खोज करने वाले व्यक्ति थे प्यारे मित्र, उनका नाम था A H Taylor and Leo Singh Young, यानी कि option number B will be the right answer of this question. चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए ये रहा आपको क्या डिटेल्स जानकारी, इसको आप लोग पढ़ लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर छह पे आते हैं और बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। Potato, tomato and brinjal are the three different species but all belong to which genus. इनका भाई ये तीनों अलग अलग क्या है, स्पेसीज है, है ना। तो हमें बताना इसकी कौन से जीनस है। आलू, टमाटर और बैगन तीन विभिन्न वर्ग के क्या है, स्पेसीज हैं, परंतु वे किस वंश यानी कि जीनस के अंतर्गत आते हैं। तो आलू टमाटर की बात करें तो ये यहाँ पर लिखा हुआ है फैलिस लिखा हुआ है, ट्रिग्रिस लिखा हुआ है, पैंथेरा लिखा है या सोलेनम लिखा हुआ है। तो ये जो तीनों है आलू, टमाटर और ब्रिंजाल, ये तीनों किसके अंतर्गत आते हैं, सोलेनम के अंतर्गत आता है, है ना, सोलेनम के अंतर्गत आते हैं प्यारे मित्र। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा, option number A will be the right answer. अब इसकी डिटेल्स जानकारी अगर लेना चाहते हैं तो आइए जरा सा डिटेल्स भी देख लेते हैं। तो ये देखिए इसकी डिटेल्स से साफ साफ लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है यहाँ पर देखिए, लिखा हुआ है पादपों की प्रजाति सोलेनम, सोलेनेसी और फैमिली परिवार के अंतर्गत एक विशाल जीनस वंश है जिसमें दो हज़ार से अधिक प्रजातियां शामिल है। समझ में आया कितने प्रजातियां से ज्यादा शामिल है, दो हज़ार से अधिक प्रजातियां शामिल है। तो ना लेट कीजिए ना वेट कीजिए, सीधे उड़िए कहाँ पे, क्वेश्चन नंबर हम लोग लेंगे सात नंबर। लिखा है कि the first formed primary xylem element are called. सबसे पहले बनने वाले प्राथमिक जाइलम तत्व को डॉट डॉट कहते हैं। बताइए क्या कहते हैं, सबसे पहले बनने वाले जो प्राथमिक जाइलम होते हैं उसे क्या कहते हैं। पहला है मेटाजाइलम, उसके बाद है प्रोटोजाइलम, है ना, जाइलम फाइबर से जाइलम है पैरेन्काइमा। तो भाई जो पहले बनते हैं उसको बोलते हैं प्रोटोजाइलम, यानी ना आंसर ए होगा, ना आंसर सी होगा, ना आंसर डी होगा। तो आपको याद करना है जो पहले बनने वाले जो जाइलम होते हैं उसे बोलते हैं प्रोटोजाइलम। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो क्या होंगे प्यारे मित्र, तो क्वेश्चन नंबर सात का आंसर हो जाएगा B number. Next question number आठ लेते हैं और जल्दी से बताइए क्वेश्चन नंबर आठ का आंसर क्या होगा। क्वेश्चन में है नेरिस फेरेटिमा तथा हिरुडेनेरिया, हिरुडेनेरिया किस संघ के उत्पादक है? पहला है सिलेंट्रेटा, सिलेंट्रेटा है, उसके बाद है एसके एस्केलमिन्थेस और उसके बाद है एलिनेडा और चौथा ऑर्थोपोडा। तो हमारा जो नेरिस फेरिटीमा है और जो हिरुडेनेरिया है ये किसके है भाई, किस संघ के उदाहरण है? कौन सा ऐसा है ना, एक कौन सा संघ का, किस फाइलम का, किस फाइलम का एग्जाम्पल है ये आपको बताना है। तो इसकी अगर हम बात करें, नेरिस की बात करें या आपको पेरेंटीमा की बात करें, हम लोग किसकी बात करें, नेरिस पेरेंटीमा की बात करें या हिरुडिनेरिया की बात करें, तो ये जो एग्जाम्पल है प्यारे मित्र वो एग्जाम्पल है किसका, एलिनिडिया का, यानी कि option number C will be the right answer. यानी इस क्वेश्चन का आंसर ना ए होगा ना बी होगा ना डी होगा, होगा क्या आपका सी नंबर। तो ये चीजें डायरेक्ट आपसे एग्जाम में पूछ ली जाती है, है ना। बहुत बच्चे कमेंट किए थे सर हार्ड हार्ड करवाइए, हार्ड हार्ड करवाइए, हार्ड हार्ड करवाइए, तो लो हार्ड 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 करवा दिया, ठीक है। लीजिए क्वेश्चन नंबर नाइन लिखा है कि मानवों में ध्वनि ध्वनि डॉट डॉट द्वारा उत्पन्न होती है, किसके द्वारा उत्पन्न होती है? पहला है ओइसोफेगस, दूसरा है लैरिंग्स, तीसरा है मेडुला और चौथा है एपिग्लॉटिस। किसके द्वारा होता है? तो आप लोग को पता है कि भाई हमारे जो यहाँ पर ये जो पाइप है ना, यहाँ पर पाइप होती है, एक का नाम होता है लैरिंग्स और एक का नाम होता है फेरिंग्स, ठीक है ना। तो इसको याद रखिएगा। तो हमारी जो साउंड होती है वो किसकी वजह से होती है? तो ओइसोफेगस तो खाने वाला चीज होता है, मेडुला अलग चीज है, एपिग्लॉटिस अलग चीज है। आवाज जो आती है यानी कि जो साउंड प्रोड्यूस होता है वो प्रोड्यूस होती है लैरिंग्स की वजह से। तो साउंड किसकी वजह से बनती है? लैरिंग्स की वजह से, आपको याद रखना है। ओइसोफेगस जो है ये हमारे क्या है, पाचन से रिलेटेड चीजें हैं, है ना, किस रिलेटेड है? पाचन से रिलेटेड। और जो एपिग्लॉटिस आपको दिख रहा है वो एक ढक्कन होता है जो खुलने और बंद होने का काम करता है। जब हम लोग खाना खाते हैं तो फूड पाइप को ओपन करता है, जब हम लोग श्वास लेते हैं है ना तो फूड पाइप को क्या करता है, क्लोज करने का काम करता है। तो ये सारी बातें इससे रिलेटेड थी। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर लेंगे हम लोग कितना, क्वेश्चन नंबर हम लोग का होगा दस नंबर। दस नंबर बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। पुरुषों में वाक तंतु, वाक तंतु बोला जाता है वोकल कॉर्ड्स को, लगभग डॉट डॉट लंबे होते हैं। देखिए पुरुषों में जो होते हैं वोकल कॉर्ड होते हैं, कितने होते हैं? वोकल कॉर्ड होते हैं, है ना। तो ये आपको बताना है कि जो पुरुषों में वोकल कॉर्ड होते हैं वो आपको कितने सेंटीमीटर का लंब, कितने, उसकी लंबाई कितना होता है। पहला ऑप्शन है दस एम एम का, बीस एम एम का, तीस एम एम का और चालीस एम एम का। तो याद रखिएगा कि जो पुरुषों का जो वोकल कॉर्ड है वो ना तो दस का है, ना ही तीस का है, ना ही चालीस का है, वो कितने का है जी? बीस एम एम का है। तो इसका राइट आंसर है। और आपको कमेंट करके ये बताना है कि महिलाओं में जो वोकल कॉर्ड होते हैं उस कि उसकी लंबाई कितनी होती है। आप लोगों ने सुना होगा कि महिलाओं में की जो आवाज़ होती है वो पतली होती है। उसका पतला होने का बहुत सारा रीजन है, जिसमें से एक रीजन ये भी है, वोकल कॉर्ड की जो लंबाई होती है महिलाओं में वो कम होती है, जबकि पुरुषों में क्या होती है, ज़्यादा लंबी होती है। यानी महिलाओं का जो होता है वो दस से पंद्रह एम एम का होता है, जबकि पुरुषों में कितने होते हैं, बीस एम एम का होता है। दूसरी होता है कि महिलाओं की जो फ्रिक्वेंसी होती है वो हाई होती है, जिसकी वजह से उनकी जो आवाज़ होती है वो क्या होता है, मीठा होता है, जबकि पुरुषों में क्या होता है कि उसकी जो फ्रीक्वेंसी होती है वो लो होता है, इसकी वजह से पुरुषों का आवाज कैसा होता है, भारी होता है। तो आप लोगों को मैं डिटेल्स जानकारी हमेशा देने की कोशिश करता हूं और इससे रिलेटेड भी आपके लिए कुछ लिख कर लेके आता हूं, ताकि हमारे दोस्त, मेरे भाई, मेरे चाहने वाले प्यारे बच्चे जो होंगे वो इस चीज को जरूर पढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या बोल रहा है, आइए देखते हैं। विद्युत चालन करने वाले अधिकांश द्रव अम्लों, क्षारकों और डॉट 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 के विलयन होते हैं। तो अम्ल, क्षार, तो अगला क्या आएगा, लवण, लवण का विलयन होते हैं। तो यहाँ पर लवण कहाँ दिख रहा है, ऑप्शन नंबर सी में। यानी ना हमें ऑप्शन ए पे ध्यान देना था, ना ही हमें ऑप्शन सी पे ध्यान देना था और ना ही हमें ऑप्शन डी पे ध्यान देना था। हमारी जो आंसर होती वो क्या होती, ऑप्शन नंबर सी होती। ठीक है मेरे प्यारे मित्र, तो मुझे उम्मीद है कि आप इन चीजों को क्या कर पा रहे होंगे, अच्छा से इज्जत के साथ देख रहे होंगे और सीख रहे सीख रहे होंगे। अब देखिए अगर मैं बात करूं इससे रिलेटेड जानकारियां भी आपके लिए अवेलेबल है। ये देखिए इतनी सारी जानकारियां मैं आपके लिए लिख कर लेके आता हूं ताकि हमारे भाइयों को कुछ छूटे ना और पूरे मन से और इज्जत के साथ क्या करे, अपनी पढ़ाई को करे। और झारखंड सीजीएल हो, चाहे वो सेंट्रल सीजीएल का हो, चाहे वो सीएचएसएल का हो, एमटीएस का हो, जीडी का हो, जिसका भी हो, एकदम पेपर को क्या करके आना है, बर्बाद करके आना है। क्या करके आना है, बर्बाद करके आना है। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर लेते हैं और अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। क्वेश्चन नंबर हम ले लेते हैं बारह। बारह में क्या बोल रहा है कि which base is present in milk of magnesia. Milk और मैग्नीशिया में जो कौन सा क्षारक पाया जाता है, आपसे ये पूछा है। पहला है मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, दूसरा है अमोनियम हाइड्रोक्साइड, तीसरा है सोडियम हाइड्रोक्साइड, चौथा है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। तो भाई मैग्नीशियम में बोल रहा है तो मैग्नीशियम में जो पाए जाने वाले जो बेस होता है उसके बारे में आपको बताना है। तो ना ही इसका आंसर बी होगा, ना ही सी होगा, ना ही डी होगा। आंसर इसका राइट कौन है, ए। यानी मैग्नीशियम में, यानी मिल्क ऑफ मैग्नीशियम में जो बेस होते हैं वो होता है मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। यानी कि इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है प्यारे मित्र वो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगी, ए हो जाएगी। अब इससे रिलेटेड जानकारी फिर उसी तरीका से हमेशा की तरह इसे ला दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तेरह, dot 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 is the process of restoring a forest that once existed but was removed at some point of time in the past. Dot dot क्या है भाई, कहता डॉट डॉट यह प्रक्रिया है जिसमें वन को फिर से लगाया जाता है जो पहले कभी मौजूद था और बाद में उसे नष्ट कर दिया गया था। तो उसे क्या बोलते हैं, उसे बोलते हैं वनों की कटाई, या फिर बोलते हैं पुनर्वनीकरण, या फिर उसे ग्रीन हाउस बोलते हैं, या झूमिंग खेती बोलते हैं। क्या बोलते हैं जल्दी से बताइए, है ना। डिफॉरेस्टेशन फॉरेस्टेशन बोलते हैं या रिफॉरेस्टेशन बोलते हैं या फिर ग्रीन हाउस बोलते हैं या फिर झूम कल्टीवेशन बोलते हैं, क्या बोलते हैं? तो आपको पता है मेरे दोस्त, यह जो प्रक्रिया है वो न कहलाती है, वो ना ही कहलाती है ग्रीन हाउस, ना ही कहलाती है वो झूमिंग वाली, ना ही वो कहलाती है डिफॉरेस्टेशन, वो कहलाती है रिफॉरेस्टेशन, यानी कि पुनर्नवीकरणीय, यानी कि पुनः उसको क्या किया गया, बनाया गया। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएंगे वो आपका इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। ठीक है, उम्मीद करता हूं आप इस चीज़ों को समझ पा रहे होंगे। इससे रिलेटेड इतनी सारी जानकारियां आपको मैंने दे दिया है। आप लोग जल्दी जल्दी से क्या कर लेना, स्क्रीनशॉट लेना या फिर पीडीएफ आप लोग कहां से ले लेना, हमारे टेलीग्राम चैनल से, वहां पर डिटेल्स जानकारी के साथ आपको लगाई गई होगी। ठीक है, who discovered sodium, sodium की खोज किसने किया? ये बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन आपके बहुत एग्जामों में आया हुआ है। ये देखा जाए तो सारे एग्जामों का पूछा हुआ क्वेश्चन है। सोडियम की खोज किसने किया, ये लगभग लगभग देखा जाए मेरे दोस्त तो सारे एग्जाम्स में क्या किए गए हैं, पूछे गए हैं। तो जल्दी से बताइए सोडियम की खोज किसने किया था। पहला को ऑप्शन है हम्फ्री डेवी, उसके बाद विलियम हेनरी फॉक्स, उसके बाद जे जे थॉम्सन है, उसके बाद कार्ल बेंज है। तो आपको तो इस क्वेश्चन का आंसर के लिए ऑप्शन की कोई आवश्यकता नहीं होना चाहिए। विलियम जो हमारे जो सोडियम है इसकी खोज किया था डेवी। अब डेवी वर्ड एक ही जगह है, ना ही डेवी वर्ड यहाँ पर है, ना ही यहाँ पर है, ना ही यहाँ पर है, डेवी वर्ड एक ही जगह लगा है, यानी कि इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको हम्फ्री डेवी, यानी सोडियम की खोज किसने किया था। अब आपको बताना है हाइड्रोजन के बारे में, हाइड्रोजन की खोज किसने किया था और कैल्शियम की खोज किसने किया था, ये आपको कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताना है मेरे प्यारे मित्र। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर लेंगे हम लोग पंद्रह। पंद्रह का क्या आंसर होगा, ये तो समय सीमा बताएगी कि क्या आंसर होने वाला है। देखिए लिखा हुआ है मैंजीफेरा इंडिका, जिसे हम लोग किसको बोलते हैं, आम का साइंटिफिक नाम है। सोलेनम ट्यूबरोसम, ये किसका है, आलू का साइंटिफिक नेम है। और पैंथेरा लियो, ये शेर का साइंटिफिक नेम है। इन नामों में इंडिका है ना, ट्यूबरोसम और लियो क्या प्रतिनिधित्व करता है, तो ये बाइनोमियल नोमेनक्लेचर है, है ना, टॉक्सोनेमिक हायरार्की है, या आइडेंटिफिकेशन है, या स्पेसिस एपिथेट है। तो आप लोग को पता है ना, जैसे हम लोग पैंथेरा पार्डस बोलते हैं, है ना, पैंथेरा पार्डस बोलते हैं तेंदुआ को, तो पैंथेरा क्या है, पार्डस क्या है, तो पैंथेरा जो है ना मेरे दोस्त वो कहलाती है हमारा स्पेसिस एथेट। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो ना ही ए होगा, ना ही बी होगा, ना ही सी होगा, होगा क्या, डी, यानी कि स्पेसिस क्या है, है ना, स्पेसिफिक एपिथेट है, यानी कि वो क्या हमारा है, जाति संकेत पद है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर हम लोग लेंगे सोलह। सोलह में क्या बोल रहा है, है ना, क्या बोल रहा है जी, डॉट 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 क्लोरोफिल युक्त सरल थेलॉइड स्वपोषी तथा मुख्यतः जलीय अलवणीय जल एवं समुद्री दोनों का जीव है। कौन है भाई? टेरिडोफाइट होता है या ब्रायोफाइट होता है या शैवाल होता है या जिम्नोस्पर्म होता है। कहता है क्लोरोफिल युक्त जो सरल होना चाहिए, थेलॉइड होना चाहिए, स्वपोषी होना चाहिए तथा मुख्यतः जलीय लवणीय जो लवणीय तथा समुद्री दोनों का जीव है। कहाँ कहाँ बताइए तो कौन सा इसका राइट आंसर होगा? ये क्वेश्चन आपका, ये क्वेश्चन जो है वो बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, ये आपका एस एस सी का पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो जल्दी से बताइए तो क्या होगा आंसर? तो नहीं, इसका आंसर क्या होगा आपका? टेरिडोफाइट ना होगा, ब्रायोफाइट नहीं होगा, जिम्नोस्पर्म। इसका राइट आंसर क्या है? एल्गी, यानी कि शैवाल। शैवाल जो होते हैं वो एक क्लोरोफिल होते हैं, सरल होते हैं, थेलॉइड होता है, स्वपोषी होता है, है ना, ये क्या है? जीव है। नेक्स्ट प्यारे मित्र क्वेश्चन नंबर लेंगे हम लोग क्या, अट्ठारह सत्रह नंबर। सत्रह नंबर में क्या बोल रहा है कि एलिलिड एनेलिड एनेलिड और आर्थ्रोपोड आदि में एक ही अक्ष से गुजरने वाली रेखा द्वारा शरीर को समरूप दाएं एवं बाएं भाग में बांटा जा सकता है, इसे क्या बोलते हैं? इसे समामिति कहते हैं। कौन सा समामिति कहते हैं? तो उसे बोलता है सिलेंट्रेटा बोलते हैं, या रेडियल यानी कि अरिय बोलते हैं, या टीनो है ना टीनोफोर बोलते हैं, या फिर द्विपार्श्व बोलते हैं यानी कि बाइलेटरल बोलते हैं। तो आप लोग को बांटने का काम कर रहा है, एक दाएं में और एक बाएं में बांट रहा है, तो उसे हम लोग ना ही बोलते हैं सिलेंट्रेटा, ना ही बोलते हैं रेडियल, ना ही बोलते हैं टीनोफोर, उसे बोलते हैं बाइलेटरल। यानी इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है प्यारे मित्र वो क्या हो जाएंगे? ऑप्शन नंबर डी हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? ऑप्शन नंबर डी हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर अठारह लिखा हुआ है कि if the orbit of a plant is an ellipse, है ना, किसी भी प्लांट का जो ऑर्बिट हो कैसा ellipse, then what is the point of which sun is located called, क्या कहलाते हैं? यदि ग्रह की कक्षा दीर्घवृत्त, यदि किसी ग्रह, प्लानेट बोल रहा है ना, यहाँ पर ग्रह होगा, ठीक है ना, यदि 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 ग्रह की कक्षा कैसा है दीर्घवृत्त हो, तो वह बिंदु जिस पर सूर्य होता है वह क्या कहलाता है? सेंटर कहलाता है, परिधि कहलाता है, अभिकेंद्र कहलाता है, या फोकस कहलाता है। तो ना ही वो सेंटर है, ना ही वो परिधि है, ना ही अभिकेंद्र है, क्या वो फोकस। तो उसे क्या कहते हैं प्यारे मित्र? फोकस कहते हैं। क्या कहते हैं? फोकस। तो माइंड में सेट करो और बर्बाद करो। नेक्स्ट, अब यहाँ पर क्या करेंगे, आगे बढ़ेंगे। अब इससे रिलेटेड कुछ जानकारियां भी आपके लिए ला दिए हैं, इसे बढ़िया से क्या प्यार से क्या करना है, पढ़ना है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, क्वेश्चन उन्नीस क्या बोल रहा है कि जो सर्पी घर्षण होती है, जो स्लाइडिंग फ्रिक्शन होता है, वो स्थैतिक घर्षण से क्या होता है? तो हम लोग कितने बार पढ़े हैं कि स्थैतिक घर्षण से कम होता है। तो कम कहाँ लगा हुआ है? कम यहाँ नहीं है, कम यहाँ नहीं है, कम यहाँ नहीं है, कम यहाँ है। यानी इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो क्या हो जाएंगे? ऑप्शन नंबर डी हो जाएंगे। ठीक है मेरे प्यारे मित्र, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर बीस लेते हैं। क्वेश्चन नंबर बीस में बोला गया है कि Kelvin is the unit of measurement. Kelvin में किसको मापते हैं? तो केल्विन हो जाए, चाहे वो डिग्री सेल्सियस हो या डिग्री फॉरेनहाइट हो, इसमें हम लोग किसको मापते हैं?
बताओ किसको मापते हैं? तो हमसे बोलते हैं कि डिग्री सेल्सियस हो या यहाँ पर तो बात कर रहे हैं केल्विन का ही, हालांकि आप लोग सबको मैंने बता दिया। तो भाई केल्विन में हम लोग मापते हैं किसको? टेम्परेचर को, या नहीं मापा जाता डेंसिटी को, नहीं प्रेशर को, नहीं मास को, किसको मापा जाता है? टेम्परेचर को। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है प्यारे में, तो वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, यानी कि क्वेश्चन नंबर बीस का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। तो आप लोग जल्दी जल्दी से कमेंट करके बताओ कि आप लोग का बीस में से कितना सही हुआ है, बीस में से आपने कितना सही किया है, Comment Box में टाइप करके आपको बताना है। और यह भी बताना है कि कोई दिक्कत कोई परेशानी तो हो नहीं रही है, पूरी क्लास एकदम सिस्टमेटिक ढंग से चलेगी, क्योंकि इस झारखंड सीजीएल का नोटिफिकेशन में अब यह भी दे दिया गया है कि आपकी जो एग्जाम है वो चौदह और पंद्रह अक्टूबर को शेड्यूल्ड कर दिया गया है। तो ना लेट करेंगे ना वेट करेंगे, क्वेश्चन जो सेट नंबर बाईस है वो मैं तुरंत अगले दिन लेकर आऊंगा और आपको इज्जत के साथ और मन से ढंग से पढ़ाऊंगा। जितने लोग हमारे चैनल पे पहली बार विजिट किए हैं वो चैनल पे को एक बार क्या कर लेंगे, लाइक कर देंगे, सब्सक्राइब कर देंगे और अपने दोस्तों को भी क्या कर देंगे, फॉरवर्ड कर देंगे। और बेल आइकन पे जरूर एक बार क्लिक कर देना है ताकि आपको हर एक क्लास का नोटिफिकेशन मिलता चला जाए। और हम लोग डेली कितने बजे जुड़ते हैं? नौ बजे। तो ना लेट कीजिएगा ना वेट कीजिएगा, डेली लाइव नौ बजे आ जाइएगा। ठीक है मेरे दोस्त, thank you, bye bye, मिलते हैं आप लोगों से अगली क्लास में।